वाड़ी में अमरावती रोड नाका गुरुद्वारा से तो दत्तवाड़ी पुलिस स्टेशन तक 318 करोड़ की लागत और लगभग 600 कर्मचारियों के जटिल मेहनत से बन रहा फ्लाईओवर अब और कुछ महीने में बनने जा रहा है। हालांकि उड़ान पुल बनते समय काफी मशक्कत का सामना निर्माणी अधिकारी तथा आम पब्लिक को करना पड़ रहा है। शहर में बने नए ब्रिज एक और जाम की दिक्कतों से निजात दिलाने का कार्य कर रहे हैं। वहीं पड़ताल में सामने आया है कि ब्रिज के नीचे का हिस्सा पार्किंग का विकल्प बनता जा रहा है। ब्रिज के नीचे व्यवसायी लोग वाहनों को कतारों में पार्क कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि नए बन रहे ब्रिज के नीचे भी अतिक्रमण से बचाव करते हुए पार्किंग के हिसाब से विकसित किए जाने की योजना है। शहर की बढ़ती आबादी के हिसाब से लगते लंबे लंबे जाम के समाधान के लिए पिछले एक दशक से निरंतर ओवरब्रिज बन रहा है। सिटी में ही करीब आधा दर्जन ब्रिज बन चुके हैं और भी बनने के कतार में हैं। कंट्रोल वाड़ी चौराहे के ब्रिज के नीचे ट्रकों की पार्किंग होती है और इसकी कोई स्थायी व्यवस्था नहीं की है, लेकिन इससे यहाँ मार्गों पर वाहनों की पार्किंग लगभग बंद हो जानी चाहिए। कई जगह जाम हो रहा है। कंट्रोल वाड़ी, दत्तवाड़ी आदि ब्रिज के नीचे लोगों ने ट्रकों से अतिक्रमण की दुकानें लगा रखी है। दुकान लगाने वाले ट्रक दूसरों को वाहन पार्क नहीं करने दे रहे हैं। लोगों का कहना है कि अतिक्रमण से बचाव के रूप में यहाँ भी पार्किंग बनाई जाना चाहिए। जिम्मेदारों के ध्यान न देने से ओवरब्रिज पर अतिक्रमण बढ़ता ही जा रहा है, जिससे राहगीरों को निकलने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ओवरब्रिज के नीचे अतिक्रमण पर लगी वाहनों की कतार से आवाजाही में दिक्कत बनी है। इधर अवैध वाहन पार्किंग से संकरी हुई सड़क पर राहगीरों को निकलने में दुश्वारी हो रही है। ओवरब्रिज के नीचे वाहनों के खड़े होने से वाहनों को घूमकर निकलना पड़ता है। इससे आए दिन सड़क जाम के हालात बनते हैं। कई बार दुर्घटनाएं भी हो चुकी हैं। एक माह पूर्व हाईवे का काम देख रही संस्था एवं यातायात विभाग अफसरों के सहयोग से ओवरब्रिज के नीचे लगी वाहनें हटवाई थी। इसके साथ ही अवैध पार्किंग करने वाले वाहन संचालकों को चेतावनी दी थी। इसके बाद एनएचआई ने अतिक्रमण पर कार्रवाई की चेतावनी लिखवाई गई थी। इसके बाद भी कब्जेदार पुराने ढर्रे पर कायम है। अवैध पार्किंग भी बदस्तूर जारी है। वाड़ी में अमरावती रोड नाका गुरुद्वारा से तो दत्तवाड़ी पुलिस स्टेशन तक ओवरब्रिज का काम शुरू है। काम शुरू होने के कारण रोड में पहले ही ट्रैफिक जाम रहता था। ब्रिज के नीचे पार्किंग लगी होने से दुर्घटनाएं बढ़ रही हैं। वाहनों के कारण आम लोगों को यातायात करने में परेशानी हो रही है। ब्रिज के नीचे जल्द से जल्द डिवाइडर का काम पूरा हो जाना चाहिए। डिवाइडर न होने के कारण वाहनें पार्क हो रहे हैं, जिससे यातायात कर्मी खड़े वाहनों के बीच पेशाब करते नजर आते हैं। स्थानिक महिलाओं को दिक्कत होती है। आए दिन छोटी मोटी दुर्घटना हो रही है। जिम्मेदार की बहुत लापरवाही है। INBCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।